आज हम बनाने वाले हैं दिवाली स्पेशल रेसिपी नमक पारे की रेसिपी, जो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। सिर्फ दो चीज़ों से बन जाएगी ये रेसिपी और इतनी ज़्यादा खस्ता बनेगी कि आप मार्केट के नमक पारे भूल जाओगे। इसे आप बना के बहुत दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हो। तो चलिए video को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक किलो का मेज़रमेंट दूंगी। तो मैदे का आटा आपको लेना है वन के जी। तो एक किलो का मेज़रमेंट यहाँ पे मैं आपको देने वाली हूँ। तो अब हम ऐड करेंगे जीरा। यहाँ पे आपको भून लेना है और इसे थोड़ा सा आपको क्रश कर लेना है। इसे आपको ऐड करना है अढ़ाई चम्मच के करीब, जो हम नॉर्मल घर में खाते हैं चम्मच, उसी से आपको ऐड करना है। अब आपको ऐड करना है स्वाद के अनुसार नमक। सिर्फ दो चीज़ें इसमें जाती है, इसके अलावा कोई भी चीज़ आपको ऐड नहीं करनी है। तो अब हम यहाँ पे मोयान लगा लेंगे। मोयान लगाने के लिए आपको ऑयल गर्म नहीं करना है, सनफ्लावर का ऑयल आपको डायरेक्ट इसमें यूज़ करना है और अच्छी तरीके से इसे आपको मिक्स कर लेना है। अच्छी तरीके से आटा हमारा मुट्ठी में बन जाना चाहिए। यही इसका इंडिकेशन है कि आपके नमक पारे बहुत ज़्यादा खस्ता बनेंगे। तो देखिए आटा मैंने अच्छी तरीके से मोयान लगा लिया है। अब आपको नॉर्मल पानी से इसे गूंद लेना है। बहुत ज़्यादा लूज़ भी आटा आपको नहीं गूंदना है, थोड़ा सा आपको सख्ती गूंदना है। तो आटा यहाँ पे मैंने गूंद लिया है। अब इसे मैं थोड़ी देर के लिए रख दूँगी, दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। तो ऊपर से आपको थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर लेना है, नहीं तो क्या होता है मैदे के आटे के ऊपर पपड़ी जमने लगती है। तो इसे मैं रख दूँगी दस मिनट के लिए। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं, हमारा आटा भी रेस्ट कर चुका है। तो इसे आपको थोड़ी देर के लिए मल लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं मलना है, नहीं तो आटे की जो क्रिस्पीनेस है वो चली जाएगी। अब यहाँ पे मैं इसकी चार लोइयाँ बनाऊँगी। आप चाहे तो छोटी-छोटी लोई भी यहाँ पे बना सकते हो। मैं बहुत बड़ी रोटी यहाँ पे बनाने वाली हूँ और एक ही साथ में चार रोटी बना के नमक पारे बना लूँगी। तो बड़ी सी लोई आपको लेनी है, उसके ऊपर आपको तेल अच्छी तरीके से अप्लाई कर लेना है और बेलन के ऊपर भी आपको तेल अप्लाई कर लेना है। तो इसे अच्छी तरीके से आपको बड़ी सी रोटी बेल लेनी है। आप चाहे तो छोटी-छोटी रोटी भी बेल सकते हो, जैसे आपको ठीक लगे। तो यहाँ पे बड़ी सी रोटी मैं बेल लूँगी। तो देख सकते हो फ्रेंड, मैंने बड़ी सी रोटी यहाँ पे बेल ली है। बहुत ज़्यादा मोटी रोटी भी ना बेले और बहुत ज़्यादा पतली वाली रोटी भी आप ना बेले। तो इस तरीके से आपको रोटी बेल लेनी है। यहाँ पे मेरा एक केजी आटा सिर्फ चार लोई में मैंने बना लिया था। तो बड़ी-बड़ी रोटी आपको बना लेनी है और इसे आपको कट कर लेना है डायमंड शेप में या स्क्वायर शेप में। जो नमक पारे होते हैं डायमंड शेप में ही अच्छे लगते हैं। तो इसे आपको ऐसे ही कट कर लेना है किसी भी चाकू से या पिज़्ज़ा कटर से, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अगर आपने मोयान अच्छी तरीके से लगाया होगा तो आपके नमक पारे बेलते समय बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। तो देखिए कितनी आसान तरीके से ये निकल रहे हैं और साथ में लाइन भी यहाँ पे छोड़ने लगे हैं। तो इन्हें एक प्लेट में मैं निकाल लूँगी और वन बाय वन करके इन्हें मैं फ्राई कर लूँगी।
तो इसे फ्राई करने के लिए तेल पहले से ही गरम करके रख दिया है। मैंने ऑलरेडी चार से पाँच रेसिपी आज बनाई थी तो उसी तेल में मैं इसे फ्राई कर लूँगी। जब आप इसे ऐड करें तो तेल थोड़ा सा हाई फ्लेम पे होना चाहिए, फिर आपको फ्लेम को मीडियम पे कर लेनी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे डालते साथ ही अच्छी तरीके से फूल रहे हैं और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी ये नमक पारे बन जाते हैं। तो एक बार जब आप नमक पारे डाल देते हैं तेल में तो यहाँ पे आपको फ्लेम को मीडियम से स्लो कर लेनी होगी, तो आपके नमक पारे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बन पाएंगे। तो देखिए हमारे फर्स्ट बैच यहाँ पे बन चुकी है, तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। आप देख सकते हो कितनी आसान तरीके से, और इसका कलर भी आपको ज़्यादा चेंज नहीं करना है। बहुत सारे नमक पारे हमारे बन चुके हैं क्रिस्पी क्रिस्पी। अगर वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कीजिए।